हेलो एव्रिवन मेरा नम अमान है तो आज हम शुरू करेंगे अपने बैनर्स को एडिट करना सीखेंगे ठीक है तो इस वीडियो में यह देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं करिंगे हम जैंगे उपने उपने i выз export में तो यहां पर पीड़िट करेंगे लिए कौफ Deo कि तो माई हम यहां पर तो यहां पर यहां से कोपि कर लाएं को को बैस को तो यहां पर एडिट एक ऐड़े नब इड़ा दो हमढ़ल पास याँ पी हम यूज करेंगे यह पास यह पी बैरस इड़े यैनिक करें यह पने कर देटीन तो यह पी अपने बैनरánd imagery कर दोंए तो यहाँगे मैं इक फुरूलर खार दो हुंक से क्वर को को यह पनесп recognizing यह pref cerc करेंगे public function public function edit banner ठीक हमारे पर request होगी ठीक हम रिक्वेस्ट और यहां पर आजाएंगा बैनर.edit banner ठीक है तो मैंने safe किया और उसके बाद हम जाएंगे अपने admin के फोल्डर में admin के फोल्डर में जाके resources views admin और यह banner इसमें हम एक new file create करेंगे जिसका नाम होगा edit banner.blade.php ठीक है तो हमारे पर जो add banner में same as it is हम same HTML use करेंगे क्योंकि हम इसमें कोई changes नहीं चाहिए तो इसको मैं paste कर देता हूं यहां से तो simple मैं इसको भी safe करता हूं ठीक हम यहां पर जाएंगे banners बाले page पर यहां पर हम इसको route दे देंगे ठीक है हम link देंगे url admin edit banner slash dot और यह वाला जो हमरे पर वेरियबल है इसको हम यूज करके अपनी जो भी ID होगी इसको देंगे ठीक है तो इसको मैं यहां पर safe कर देता हूं तो यहां पर आजाएगा dollar banner और यहां पर आजाएगी इसकी ID ठीक है तो let's see इसको मैं refresh करता हूं प्रिफरेश करने के बाद अब यह देख सकते हैं मा इसकी ID's generate हो रही है तो मैं इसको link करता हूं तो मैं पर पर वह पास प्रिफरेश हो जाएगा वाकिए व्यूज और मारा जो एक्शन होगा पहुचेगा मारा चेंज तो यहां पर वजाएगा मारे पास बैनर उसके बाद हमारे पास एक id आहाएगी ठीक है तो इसके लिए करना है करना पेगा हम ना जो हमारी सारी जिस्तिक की डिटेशन उसको एक व्यइ captiveल ले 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 या ठीक है यहां पर वैर्यूय व्यज रिल करताओं Banner Details , Dollar Bella यहां पर Banner Details ले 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 हमने ठीक ह substant Oh, Then Here I can call the Banner I am the model where फिर्पिन जो ID हो जाएगी Dollar ID के फ़र्स्ट ठीक है जब विल्यों होगे इसको मैं कर दो तो इसको में यूज करके हम जितना भी मारा रिकोड होगा बैनर्स का वह मुसको फेच कर सकते हैं तो भीलिशों इसको मेरे बैने दीन होगा और यहां पर पर यहां परl Target Gill कंप बैने रेटिल्स के इसको में कॉपि कर लेता हूं कि और को किने के यहां यहाँ ना पहले हो आहें ऐपर दो है यहाँ पीयो में से प्रेंच कता हम यहाँ पराज कुछांत था नेक्स टैपने मेरी पास प्रीके नेक्स. यह चीज यहां पर आजाएगा मेरे पास content ठीक है next हमेरे पास link इसको मैं paste करता हूं link पर यहां पर आजाएगा मेरे पास link ठीक है और उसके बाद आजाएगा मेरे पास sort order यहां पर आजाएगा मेरे पास आजाएगा value इसकी वजेगी यहां पर simple sort order ठीक है sort order और यहां पर बैनरी इमेज में same हम code यूज करेंगा like banners का आज देख सकते हैं हमने image का यहां पर भी code लगाया था इमेज यह ठीक है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर हमने product में लगाया था i think वह use करेंगे मैं भी आपके ना सामने code पेस करता हूं तो यह देख सकते हैं हमारा पर जो image का जो record था वो मैंने यूज किया है if लगाके note empty dollar जो भी होगे हमारे पास और यह इसका path देते हैं कि यह image वहां से select कर ले ठीक है और इसकी width 250 करती ठीक है मैं इसको save करता हूं इसको मैं करता हूं edit product ठीक है अब मैं save करता हूं इसको तो अब let's see अब देखता हमारा जो हमारे पार जो database का record फेच हुआ है यह नहीं होगा तो let's see अब हमारी जो command अभी database से correct नहीं हुए जिसके वही मैं show नहीं कर रहा तो let's see तो इसके बाद हम क्या करते हैं अब हम command रहेंगे अपनी database में oh sorry अपने controller में ठीक है तो commands में बस already call it है ठीक है तो मैं just यहां पे paste करूँगा क्योंकि हमारा time भी बज़ ठीक है तो मैं code आपके सामने जातों यहां पर तो जी हां यह देखिए यह हमारे पास added का code है ठीक है मैंने simple यहां से लेकर यह इतना सा code बनता है यह मैंने paste की है हमने request लगाई method की ठीक है तो इसके बाद हमारे पास यह image upload का हमारे पास हो यह code है ठीक है image upload का और यह current image ठीक है जब यह मेरे कासे show करेगा हमारे data और यह जो मारे बैनर को मैंने update किया ठीक है update का function को और यह जो नेम था यह हमारे text field का name है ठीक है तो इसको update कर दीए ठीक है आप देख सकते हैं ठीक है तो यह हमें इसको यहां से save करता हूँ ठीक है मैं जब भी हमारा editor होगा तो इसको सेफ करता हूँ तो let's see हमारी अभी image भी show होगी image अभी तक नहीं show होगी तो let's see I think कुछ error show पार रहा है तो let's see इसको देखते है कि क्या error हो सकता है तो हम जाएंगे edit banner में ठीक है तो upload banners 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 details okay image okay मैं इसको view banners में दबार जाता हूँ इसको दबार edit करता हूँ okay तो हमाएं कुछ issue जरूर आ रहा है तो इसको मैं sort out करता हूँ इसको मैं अपने video continue करता हूँ okay तो I think मैं यह error नो पता चाल गया वह यह क्या था basically मैंने जो spanning थे नो ठीक नहीं थे जीज़ें कि मैंने details डिकना हूँ ठीक है तो details डिकने के बाद आप यह देखता तो यहां पर इसको मैं तो यहां पर इसको मैं सेफ करता हूँ और यहां पर भी मार पास आजएगा चीका मैं सेफ करके refresh करता हूँ let's see okay banner details अच्छा यहां पर भी हमने change नहीं किया तो इसको भी change कर लेते हैं banner details okay now we can refresh जी हाँ yes और यहां पर मैं इसको टू कर देता हूँ चीका और image में भी यह लगा रहा हूँ इमें भी change होजेगी तो यहां पर कुछ issue अपलोड का issue अपलोड नहीं हो रही तो देखते हैं तो यहां पर आई तिंग हमने यह input की field नहीं लगाई थी तो इसको मैं लगा रहा हूँ input field ठीक है तो मैं इसको refresh करता हूँ तो यह यह देखिए हमने पर से यह choose file भी आगया तो मैं इसको तबारा s s and number two करता हूँ ठीक है तो let's इसको मैं refresh करता हूँ तो आप यह देख सकते हमारे पर स्वें पर s भी आगया और s और टो भी change आगा ठीक इसको मैं दबारा अन्या पर चेंज कर देता हूँ तो यहां पर जाएगा mar canvas F and here यहां पर जाएगा mar canvas one तो यह mar canvas होजाएगा left तो इसको मैं दबारा save करता हूँ तो यह देखिए हमारा record सारा save होगा ठीक है तो यही थी हमारी आच की वीडियों ठीक है कर दो कि एन देस्ट वीडियों में आफ दो